इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी new video।
Thane Sarkar news में आपका स्वागत है। आज 15 मई के दिन, शनिवार के दिन, उल्हासनगर पाँच एम के वाइन छाप के यहाँ पर उन्होंने अपने ओर से शाम को शराब की बिक्री चालू कर दी। उसे अब तक शायद आदेश मिल चुका होगा collector द्वारा, मगर उसके बाद भी उनके आदेश में ये लिखा था कि काउंटर सेल नहीं करनी है। वह अपने दुकान पर लोगों को शराब बांटते हुए दिखाई दे रहा था। पुलिस तुरंत हरकत में आई और वहां पर जमा लोगों को लाठियों से भगा दिया और वाइन शॉप के मालिक और उसके बेटे को पुलिस डिपार्टमेंट अपने पुलिस चौकी में लेकर गया। आइए मैं आपको समझाता हूं किस प्रकार का यह आदेश आया है। आपको जानकारी देते हैं कि आज Thane collector डिपार्टमेंट के ओर से थाने से लेके सभी महानगर पालिका जो उनके अंतर्गत आती है, जैसे कि उल्हासनगर, कल्याण डोंबिवली, Thane महानगर पालिका, भिवंडी महानगर पालिका, नवी मुंबई वाशी महानगर पालिका, सभी महानगर पालिका में 15 मई के दिन यानी शनिवार के दिन collector द्वारा उनके पास आदेश पहुंच चुका है। हर व्यक्ति अपने एरिया क्षेत्र में वह लिक्विड यानी कि शराब की बिक्री ऑनलाइन पर कर सकता है। अपने दुकान के बाहर वह अपने मोबाइल नंबर के साथ व्हाट्सअप नंबर लिखेगा। जिस व्यक्ति को जो चीज़ चाहिए वह उस व्हाट्सअप नंबर पर अपना नाम और पता उन्हें बताएगा और वाइन शॉप का कर्मचारी उन्हें होम डिलीवरी यानी उनके घर तक वह चीज़ उनको पहुंचाएगा। उसमें कोई भी वाइन शॉप वाला चार्ज नहीं लगाएगा, ऐसा उस आदेश में लिखा गया है। ये आदेश 15 मई के दिन निकला है और पूरे Thane डिस्ट्रिक्ट के तमाम महानगर पालिका में इसका आदेश आ चुका है। 15 मई के इस आदेश के बाद 16 मई से तमाम शहर के वाइन शॉपों ने शराब की बिक्री करने के लिए तैयारी चालू कर दी है। तो ये शहर के लिए खुशी की बात है। काफ़ी समय से लॉकडाउन के वजह से शराब की बिक्री बंद की गई थी, जिसके वजह से शहर में शराब की बिक्री की कालाबाजारी हो रही थी। लोग हज़ार रुपए की चीज़ चार चार हज़ार रुपए में खरीद रहे थे। अब उन चीज़ों को लगा विराम और जिस तरह collector का ये आदेश आ चुका है उसमें सख्त निर्देश दिए गए हैं कि किसी भी वाइन शॉप को अपने काउंटर पर सेल नहीं करनी। अगर ऐसा पाया जाता है तो उस वाइन शॉप के ऊपर महानगर पालिका और पुलिस प्रशासन के तरफ से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। हो सकता है एक्साइज डिपार्टमेंट उसका लाइसेंस भी रद्द कर सकता है। तो रहे सावधान। इस आदेश को सुनकर कल कई लोग वाइन शॉप के कतार में न खड़े हो जाए। तो ये मैं आपको समझा रहा हूं कि शराब की बिक्री अब लाइन में नहीं मिलने वाली, घर बैठे ऑनलाइन पर मिलने वाली है। तो हमारे साथ रहिए अगली अपडेट तक। Thane सरकार न्यूज़, मैं महेश मूलचंदानी।